अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, हमने प्रीवियस सेशंस में बात की डिस्क्रिप्टिव statistics पे, मेजर्स ऑफ, जिसमें हमने मेजर्स ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी और मेजर्स ऑफ डिस्पर्शन पे इन डिटेल बात की, और उसके बाद हमने एक्सप्लोरेटरी डाटा एनालिसिस या ग्राफ्स पे हमने बात की और काफ़ी सारे ग्राफ्स को हमने डिस्कस किया और हर ग्राफ को डिस्कस करते हुए या हर मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी या मेजर ऑफ डिस्पर्शन को डिस्कस करते हुए हमने ये चेक किया कि ये कौन से स्केल ऑफ मेजरमेंट या टाइप ऑफ वेरिएबल पे सूटेबल है। सो इन चीज़ों के बारे में जानना बहुत ज़रूरी होता है कि अक्सर औकात ऐसा होता है कि टेस्ट कोई और होता है, कहीं और टाइप का डाटा होता है और टेस्ट हम और लगा रहे होते हैं जो हमें आता होता है, लेकिन बेसिकली इसके पीछे जो बेस्ड है वो स्ट्रांग होनी चाहिए। इसी तरह से हम जब अब मूव होंगे इन्फ्रेंशियल statistics पे, तो यहाँ भी हम वो सारी बातों को कंसिडर करेंगे। इन्फ्रेंशियल statistics बेसिकली क्या होती है कि आप सैंपल से डाटा लेते हैं और उसको टेस्ट करते हैं और टेस्ट करने के बाद आप जनरलाइज करते हैं पॉपुलेशन पे। सो लेट्स सी कि इसकी दो टाइप्स हैं, एक है parametric और दूसरी है nonparametric. Parametric के कुछ पैरामीटर्स हैं पॉपुलेशन के, और वो अगर आपका सैंपल डाटा जो है वो पूरा करता है तो हम ये कह सकते हैं कि यानी पैरामीटर मीन्स कि वो Normality की हम उनको अजम्पशंस कहते हैं। अगर तो वो पूरी हो रही हैं तो हम उन पे जो टेस्ट लगाते हैं उनको बोलते हैं parametric, जिनमें टी टेस्ट, अनोवा वगैरह। और अगर वो पैरामीटर्स पूरे नहीं होते तो फिर उनके अल्टरनेटिव हैं, यानी अगर वो पूरे नहीं होते तो फिर हम nonparametric पे शिफ्ट होते हैं। Parametric ज़्यादा स्ट्रांग होते हैं, रोबस्ट होते हैं, और nonparametric कंपैरेटिवली कम होते हैं। लेकिन अप्रोप्रिएट टाइप की जब हम तकनीक चूज़ करते हैं तो वो बेसिकली सपोर्टिव होती है हमारे रिजल्ट्स को वैलिड करने के लिए और एक्यूरेट मेजर करने के लिए। सो, अगर तो मेजर हो रही हूँ नॉर्मल Normality की अजम्पशन तो फिर हमें parametric पे शिफ्ट होना चाहिए, और नहीं हो रही हूँ तो nonparametric पे। तो ये कौन सी हैं? एक है नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन, कि क्या स्टैंडर्ड वो हिस्टोग्राम पे जो हम पीछे बात कर रहे थे या Normality की जो कर्व है वो सही तरह से डाटा डिस्ट्रीब्यूट होता हमें नज़र आ रहा है, क्या स्क्यूनेस और कर्टोसिस अपनी रेंज में है और जो आइडियल होने चाहिए जितनी एक्सेप्टेबल है उतना है, और डाटा आपका इंटरवल और रेशियो स्केल पे है, ऐसा तो नहीं है कि वो आर्डिनल है, आपने मेजर ही आर्डिनल किया है, यानी मीन और स्टैंडर्ड डेविएशन की बेस पे है। होमोजेनिटी ऑफ वेरिएंस है, इसमें एक लीवेंस टेस्ट होता है, उसकी वैल्यू होती है पॉइंट ज़ीरो फाइव। जब आप टेस्ट को अप्लाई करते हैं एस पी एस एस में तो वो वहाँ पे शो हो जाती है। अगर पॉइंट ज़ीरो फाइव जो वैल्यू है जब आप कंपैरिजन कर रहे हैं वो कम हो पॉइंट ज़ीरो फाइव से, तो हम उसको कहते हैं कि ये सिग्निफिकेंटली डिफर कर रहे हैं दोनों सैंपल जो हैं, यानी इसके जो वेरिएंस है ये डिफर करता है। अगर वेरिएंस सेम नहीं है तो इट मीन्स के Normality की अजम्पशन जो है वो वायलेट हो रही है।
तो वो वैल्यू बेसिकली पॉइंट ज़ीरो फाइव से अबव हो तो हम कहते हैं कि ठीक है भाई, आज ये अजम्पशन सही पूरी हो गई है। लेकिन कोरिलेशन के टेस्ट में उसको होमोसेडेसिटी कहते हैं और उसी तरह से चेक किया जाता है और ये कॉजल कंपैरेटिव के हवाले से या एक्सपेरिमेंटल रिसर्च के हवाले से। दूस-, तीसरा, सॉरी, फोर्थ जो अजम्पशन है दैट इज़ इंडिपेंडेंट ऑब्जर्वेशन, कि आपके जो आइटम्स हैं क्वेश्चनेयर्स के वो ऐसे तो नहीं है कि वो सिमिलर सिमिलर हैं, वो एक दूसरे से मुख्तलिफ हैं और इसको कैसे चेक किया जा सकता है। आप जब पायलटिंग करते हैं तो आइटम्स का आपस में कोरिलेशन चेक करें, अगर वो कोरिलेशन, अ, बहुत हाई आ रहा है, यानी आप कह लें कि वो तकरीबन पॉइंट नाइन से अबव शायद शो हो रहा हो, तो उसको कहते हैं कि ये इंडिपेंडेंट नहीं ऑब्जर्व कर रहे, ये तो एक दूसरे पे बहुत डिपेंड कर रहे हैं। और इनको, अ, एक और ज़ुबान में V I F variance inflation factor भी बोला जाता है, और इसकी वैल्यू पॉइंट फाइव जितना मुझे याद है या फाइव पॉइंट समथिंग ऐसे होता है। अ, उसको कंफर्म कर लीजिएगा आप, क्योंकि एकदम से मेरे माइंड में बात आई और मैंने एक्सप्लेन कर दिया। तो वहाँ से भी आप चेक कर सकते हैं कि ये इंडिपेंडेंट ऑब्जर्वेशन है। और दूसरा ऐसा तो नहीं है कि दो लोग इकट्ठे ही बैठ के उसको फिल कर रहे थे या एक बंदे ने ही दूसरे का भी फिल कर दिया क्वेश्चनेयर, तो ये भी इंडिपेंडेंट ऑब्जर्वेशन की जो वायलेशन है। और लास्ट है कि नो आउटलायर्स, आउटलायर्स जो हैं वो इतना ज़्यादा उसको इफ़ेक्ट तो नहीं कर रहे। अगर आउटलायर्स बहुत ज़्यादा हों तो डाटा को ट्रिम किया जाता है, यानी अबव 2.5% और बिलो 2.5% को एक्सक्लूड किया जाता है, ताकि जो दरमियान में 95% डाटा है उसकी बेस पे आप रिजल्ट्स को जनरेट कर सकें। और फिर भी उसको चेक किया जाता है कि क्या वो फिर Normality की Assumptions को पूरा कर रहा है। सो ये बेसिकली Normality की Assumptions थी और डिफरेंस था parametric और nonparametric test के बारे में। सो दिस इज़ ऑल। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर कोई कन्फ्यूजन है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करें। अस्सलाम वालेकुम।